हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निरंजन और आप सभी का एक बार फिर से अपने इस YouTube channel online study zone में स्वागत करता हूं। और आज के इस वीडियो में हम लोग general awareness के पार्ट 18 के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को कंप्लीटली एंड तक देखिएगा, क्योंकि इसमें मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस होंगे उसको लेकर आया हूं और उससे रिलेटेड जितने भी explanation बनेंगे इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आप इस वीडियो को कहीं भी स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और पहला क्वेश्चन आपके सामने इस प्रकार है कि किस देश का संविधान अलिखित है, यानी कि कोई भी उसका संविधान जो कि लिखा हुआ नहीं है, अनरिटन है, ठीक है। देखिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि यूके के द्वारा, जो कि ब्रिटेन कह सकते हैं। तो ब्रिटेन का जो संविधान है वो अलिखित है, यानी कि लिखा हुआ नहीं है। यहाँ का जो संसदीय परंपराओं के आधार पर शासन होता है, तो आप इसको अच्छे से याद रख सकते हैं। बाकी देशों का जो इसमें ऑप्शन दिया गया यूएसए, पाकिस्तान और भारत का जो संविधान है वो लिखित है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। और जो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा इस टाइप का है कि भारत के अंतःकालीन संसद में कितने सदस्य थे, ठीक है। भारत के जो अंतःकालीन संसद में कितने सदस्य थे, इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो इसका देखिए राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी कि दो सौ छियानवे सदस्य थे। ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं थर्ड क्वेश्चन पे। और देखिए जो थर्ड क्वेश्चन हमारा ये है, सॉरी हाँ देखिए थर्ड क्वेश्चन ये है कि प्रथम केंद्रीय विधानसभा का गठन कब किया गया था। ये पूछा जा रहा है कि प्रथम केंद्रीय विधानसभा का जो गठन किया था वो कब किया गया था। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि 1921 ईस्वी में प्रथम जो कि विधानसभा का गठन किया गया था, ठीक है। अब बात करते हैं कि इसका गठन किसके तहत किया गया था। तो भारत सरकार अधिनियम जो 1919 था उसके तहत ये किया गया था प्रथम केंद्रीय विधानसभा का गठन, ठीक है। इसके प्रथम अध्यक्ष की बात कर ले तो इसके प्रथम अध्यक्ष जो थे फ्रेडरिक वाइट थे, जो कि 1921 से 1925 तक इसके अध्यक्ष रहे थे। और यहाँ बात अगर दूसरे अध्यक्ष की की जाए तो विट्ठल भाई पटेल जो थे इसके दूसरे अध्यक्ष थे। और विट्ठल भाई जो पटेल थे वो स्वराज पार्टी के स्थापना के जो, जो हुआ था उसके अध्यक्ष थे, यानी कि स्वराज पार्टी के अध्यक्ष ये सदस्य भी थे, ठीक है। अब देखिए बाकी ऑप्शन की अगर हम बात करें, यहाँ पर अगर कुछ हम लोगों को याद करना हो पॉइंट तो याद कर सकते हैं। देखिए 1920 से स्टार्ट करते हैं कि 1920 को जो था वो असहयोग आंदोलन की शुरुआत हुई थी, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखिए 1921 की बात करें तो 1921 में आपका एक और भी मलाबार जो विद्रोह हुआ था वो भी आपको याद रखना है, ठीक है। अब देखिए 1922 अगर आई तो 1922 से आपको ध्यान आना चाहिए कि जो असहयोग आंदोलन था ये समाप्त हुई थी चौरी चौरा कांड की जो घटना घटी थी 1922 में ही घटी थी, तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं। और 1923 की अगर हम लोग बात कर रहे हैं तो 1923 में आपका स्वराज पार्टी की स्थापना हुई थी, जिसके किसके द्वारा की गई थी भी जान लेते हैं कि जो, जो मन जो कि सॉरी चित्तरंजन दास जो थे और ये मोतीलाल नेहरू थे, इन दोनों के सहयोग से ये आपका गठन हुआ था, स्वराज पार्टी की स्थापना हुई थी 1923 ईस्वी में, ठीक है। तो यहाँ तक आपको यहाँ तक इतनी सी जानकारी मिल जाती है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। और देखिए जो फोर्थ क्वेश्चन है हमारा ये है कि एक कण का केंद्र किसका बना होता है, ठीक है, एक कण का जो केंद्र होगा वो किसका बना होता है। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो इसका राइट आंसर होगा प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के साथ मिलकर के बना होता है किसी भी कण का आपका केंद्र, ठीक है। और जो इलेक्ट्रॉन होता है वो क्या होता है कि कण के बाहर, यानी कि जो आपका कण हो गया तो ये आपका मान लीजिए कि जो इसमें न्यूट्रॉन और प्रोटॉन रहेंगे, लेकिन इलेक्ट्रॉन आपका इस तरफ गए बाहर रहता है, ठीक है, यानी कि वो नाभिक में उपस्थित नहीं होता। तो अब बात करते हैं यहाँ पर एक और चीज़ की, जो नाभिक है, तो नाभिक की खोज कब हुई थी? तो 1911 ईस्वी में रदरफोर्ड के द्वारा की गई थी। ये भी आपको ध्यान रखना है क्योंकि एग्जाम में कुछ भी पूछा जा सकता है, तो आपको हर तरफ से रेडी रहना है। ऐसा नहीं कि आप ईस्वी याद करें और इसके जो खोज करते थे उनको आप नहीं याद करें, नहीं, ऐसा आप नहीं करना है, लेकिन आपको सब तरह से याद रखना है कि यानी कि इसके आविष्कारक कौन थे, कब किए थे, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। और देखिए जो फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा ये है, टेबल शर्करा किस प्रकार की शर्करा होती है, ठीक है। टेबल शर्करा आपका एक प्रकार का सुक्रोज होता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। टेबल शर्करा आपका सुक्रोज होता है, और सुक्रोज क्या होता है कि जो अधिक मात्रा में क्या होता है कि ये आपका बहुत सारे ऐसे प्लांट्स होते हैं जिसमें आपका ये सुक्रोज पाया जाता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन पे। और देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ये है कि पत्तियों का लाल, नारंगी और पीला रंग किसके उपस्थिति के कारण होता है। तो देखिए पत्तियों का जो लाल रंग होना, नारंगी रंग होना, पीला रंग होना, ये आपका कैटरोजनाइड के कारण होता है, यानी कि कैरोटीनाइड के कारण ये आपका होता है। अब देखिए बात यहाँ लाइकोपीन की आ रही है, तो लाइकोपीन के बारे में आपको ये भी जान लेना है कि टमाटर का जो लाल रंग होता है वो आपका लाइकोपीन के कारण ही होता है, ठीक है। यहाँ तक आपको इतनी सारी जानकारी मिल जाती है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। और देखिए जो सेवन क्वेश्चन है हमारा ये है कि भारी मशीनों में स्नेहक के रूप में, स्नेहक कहने का मतलब कि लुब्रिकेंट, ठीक है, लुब्रिकेंट के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है। तो देखिए इसका राइट आंसर होगा ग्रेफाइट, ठीक है। ग्रेफाइट जो होगा कि आपका भारी मशीनों में स्नेहक के रूप में यानी कि लुब्रिकेंट के रूप में प्रयोग किया जाता है। अब हम लोग जान लेते हैं ग्रेफाइट के बारे में कुछ जानकारी। तो देखिए ग्रेफाइट क्या है कि एक प्रकार का आपका कार्बन का ही एक रूप है, ठीक है, कार्बन का अपरूप होता है, जैसे हीरा और ग्रेफाइट आपके दो कार्बन के अपरूप है। अब देखिए बात करते हैं कि ग्रेफाइट जो होता है आपका विद्युत और ताप यानी कि आपका इलेक्ट्रिसिटी और टेम्परेचर दोनों का ये सुचालक होता है, ठीक है। अब देखिए एक और प्रश्न इससे बनती है कि ग्रेफाइट का अपेक्षिक घनत्व कितना होता है। तो ग्रेफाइट का अपेक्षिक घनत्व जो होता है वो 2.25, ध्यान रखिएगा 2.25 होता है आपका अपेक्षिक घनत्व, ठीक है, यानी कि डेंसिटी इसकी जो होती है 2.25 की होती है। अब देखिए अगर ग्रेफाइट को हम लोग 700 डिग्री यानी कि 700 डिग्री 700 टेम्परेचर पर हम इसको गर्म करते हैं तो ये क्या होता है कि जल करके आपका कार्बन डाइऑक्साइड में चेंज हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ से एक और चीज़ आपको ये जानना होगा कि आखिर ग्रेफाइट का शब्द होता क्या है। तो देखिए ग्रेफाइट शब्द का जो मतलब होता है ये ग्रीक शब्द से लिया गया है, ग्रेफो से। ग्रेफाइट जो शब्द है वो आपका ग्रीक शब्द के ग्रेफो से लिया गया है, ये ध्यान रखना। और ग्रेफो का मतलब होता है कि मैं लिखता हूँ, ठीक है। अगर आप जानते हैं कि ग्रेफ जो पेंसिल होता है वो उसमें ग्रेफाइट होता है, तो वो आपका ग्रेफाइट क्या होता है कि मैं लिखता हूँ, यानी कि वो लिखने का काम करता है। तो यहाँ से आपका ग्रेफाइट तो क्लियर हो जाता है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, और उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गई होगी। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के प्रधानमंत्रियों पर संग्रहालय निम्नलिखित में से किस शहर में बनाया जाएगा।
तो ये करंट का क्वेश्चन है कि हाल ही में ये चर्चा में रहा था। तो देखिए पूछा जा रहा है कि भारत के प्रधानमंत्रियों पर संग्रहालय जो होगा निम्नलिखित में से किस शहर में बनाया जाएगा। तो देखिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी कि दिल्ली। तो इसका राइट आंसर होगा नई दिल्ली में, ठीक है। नई दिल्ली की जो त्रिमूर्ति स्टेट है, तीन मूर्ति स्टेट में ये बनाया जाएगा, जो कि तीन मूर्ति स्टेट जो था पहले वो जवाहरलाल नेहरू का आवास हुआ करता था, और लेकिन अब क्या होगा कि वो जितने भी प्रधानमंत्री होंगे उनका एक संग्रहालय में इसको चेंज किया जा रहा है, ठीक है। तो आई होप कि आपको अच्छे से क्लियर हो गया। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। और देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ये है कि किस दक्षिण पूर्व एशियाई देश ने अक्टूबर 2018 को मृत्युदंड को समाप्त करने की घोषणा की है। यानी कि अक्टूबर 2018 में वो देश ने मृत्युदंड को समाप्त करने की घोषणा की थी। तो इसका राइट आंसर होगा मलेशिया, ऑप्शन सी इसका राइट होगा, ठीक है। और मलेशिया की राजधानी की बात कर ले यहाँ पर, तो मलेशिया की राजधानी होती है आपका कुआलालंपुर, ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आज का लास्ट जो क्वेश्चन होगा टेन नंबर। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जितना हो सके आपके जितने पास स्टडी ग्रुप हों व्हाट्सएप में, फेसबुक में, आप वहाँ पर शेयर कर सकते हैं। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और देखिए आज का जो लास्ट क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि ध्वनि यानी कि ध्वनि का जो स्वरमान होता है, पिच जिसको कहते हैं, कौन निर्धारित करता है। तो ध्वनि का जो पिच, पिच कहने का मतलब कि लड़कियों का आवाज़ जो होता है वो थोड़ा पतला होता है और जो मर्द होते हैं यानी कि जो पुरुष होते हैं उनका आवाज़ जो होता है थोड़ा भारी होता है। तो ये किसके कारण होता है, कौन निर्धारित करता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी यानी कि आवृत्ति, कहने का मतलब फ्रीक्वेंसी, ठीक है। फ्रीक्वेंसी ही आपका स्वर मान को निर्धारित करता है। अब यहाँ से एक और क्वेश्चन बनती है कि पूछा जाता है कि अगर ध्वनि को एक माध्यम से दूसरे माध्यम में हम लोग प्रवेश करते हैं यानी कि इधर से उधर करते हैं ध्वनि को एक माध्यम से दूसरे माध्यम में, तो उस पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो देखिए इसका राइट आंसर इस टाइप का होता है कि उसका तरंगदैर्घ्य यानी कि वेवलेंथ और उसका जो चाल होता है यानी कि स्पीड वो बदल जाता है, लेकिन आपका फ्रीक्वेंसी जो होता है वो नहीं बदलता है। ये आपका ध्यान रखना है, ठीक है। तो दोस्तों आई होप कि आपको आज की वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी और आपको आज की वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। अगर आपको पसंद नहीं भी आए तो प्लीज़ इस वीडियो को डिसलाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। इसी प्रकार के अगले वीडियो के साथ हमारे साथ बने रहिए। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.